मैं सुरूंत कुमार मेगवाल और एड अंगल के online platform पे मैं आम लोगों का स्वागत करता हूं आज हम लोग बात करते हैं plant physiology का second part plant physiology के second part में हम लोग क्या पढ़ना चाहे हैं देखिए हम सबसे पहले पढ़ेंगे आप और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे steps of the light reaction दो चीज़ें हम लोग यहां पर पढ़ रहे हैं और जो हमारे पास दो चीज़ें इन में लोग बात करेंगे तो जो light reaction हमारे पास है उसमें हमारे पास non cycling or cycling reaction यह दोनों चीज़ें पढ़ने वाले मतलब हम लोग आज second इन पार्ट में जो है इन दोनों चीज़ों को discuss करने वाले एक तो हमारे पास में cycling reaction और एक नोन cycling reaction ठीक है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहां पर देखिए light reaction की हम लोग बात करेंगे तो life reaction हमारे पास में जो होती है है था crashes में और की घाप करें देह किए अगर हम लोओ बात करें च्रेवारे पास क्या एक हमारे पास में cyclic और नोन cyclic और जो cyclic reaction ने उसकोई साइक इस्फार्ट ये कि नाम से भी जानते हैं है और हमारे पास non-cyclic है उसको अपन क्या करते हैं non-cycling को photo-phosphorylation के नाम से भी जानते मतलब अगर अपन बात करें cyclic और non-cyclic जो cyclic reaction होती है उसमें हमारे पाफ ps1 अगर हम लोग बात करें ps1 की मतलब की photo system first वो involved होता है और यह हमारे पाफ less efficiency की होती है second हम लोग बात करेंगे तो second हमारे पाफ non-cyclic reaction है जिसमें हमारे पाफ ps1 और second दोनों involved होते हैं और यह हमारे पास में more efficiency की होती है ठीक है next हम लोग बात करें cycling reaction में हमारे पास में only ATP बनता है क्या बनता है हमारे पास में ATP लेकिन non-cyclic reaction की बात करेंगे तो यहाँ पार एक तो अमारे पार ATP बनेगा और एक बनता aja dph ठीक है तो यह हो गई हमारे पां light reaction की बात सह का से complete होती है जिसके हम लोग बात करेंगे देखिए हमारे पास जो light reaction complete होती है उसके लिए हमारे पास तीन इस्टेप है जिसके हम लोग बात करेंगे पहली हमारे पास में photo excitation of chlorophyll है second हमारे पास में photolysis of the water और third हमारे पास में photo phosphorylation है यह हमारे पास इस्टेप लाइट करें दिचन के लेकिन अगर अगर वबत करें तो यह सब हमारे पास क्या लाइट टे Exam बात करें पांढलव की वयंत पास में जो है नॉन नॉन साइखलिक रेक्शन इसके हम लोग बात करेंगे तो नोन सायक्लिंग यह थ्लкоеक्शन को पढ़ेंगे देखें किस प्रकार से हमारे पार नोन साइक्लिक रेक्शन बोलते हैं इसको और किस प्रकार से कंप्लीट होती है सबसे पहले यह हमारे पार स्टार्ट होती है कहां से फोटो सिस्टम से फोटो सिस्टम से पार हमारे पास में जो भी फोटन होते हैं जो भी लाइट के हमारे पार कन होते है वो P680 से हमारे पाँ स्टार्ट होते हैं और यहां पर हमारे पाँ जो water होता है उसका क्या होता है डिवाइडेशन मतलब अगर अगर बात करें तो यह हमारे पास में electron के रूप में यहां से त्यागता है और टू hydrogen निकालता है उसाथ में क्या होता है यहां से लेकर कहां बेज दथा हमारे पास में PQ के पास में PQ से हमारे पास में कहां जाएंगे साइटो क्रों B और F मतलब अगर अपन बात करें तो साइटो क्रों हमारे पास में complex से वहाँ पर जाएंगे, वहाँ से PC के पास जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास few of item के पास से और यह PQ तक जो electron जाते हैं, यह कहलाता है हमारे पास electron transfer chain, और यहाँ पर हमारे पास में क्या बनता है, electron बनता है, पी 70 के पास same वही प्रोसेट यह फोटो सिंटेज हमारे पास second start होता है यहां से और यह होता है हमारे पास first यहां से complete ठीक है फोटो सिस्टम हमारे पास first जब complete होगा वही same हमारे पास photon आएंगे और यह इसको activation करेंगे पी 70 को और यहां से electron हमारे पास कहां जाएंगे primary acceptor के पास जाएंगे यहां से चले जाएंगे यहां पर भी हमारे पास electron का ट्रांसफर होगा और electron का जो ट्रांसफर होगा वह हमारे पास लेकिन अगर हम लोग बात करें यह यह आने के बाद में यह वापस साइकलिक में नहीं जाता है इसलिए इसे अपन क्या बोलते हैं non cyclic reaction या non cyclic flow बोलते हैं complete तो यह हो गया हमारे पास में non cyclic reaction then हम लोग बात करेंगे हमारे पास में cyclic reaction में हमारे पास में non cyclic reaction हो गया अब बात करते हैं हमारे पास में देखें, cyclic photo phosphorylation, जो cyclic photo phosphorylation है, वो किस तरीके से हमारे पाँ complete होता है, और किस तरीके से हमारे पाँ start होता है, सबसे पहले अगर हमारे बात करें, तो यह होता है, हमारे पास कहाँ पर P700 से, कहाँ से start होगा, P700 से start होगा, यहाँ पर हमारे पास में वही antenna जो molecule है, वो आएंग होगा और यह आएगा हमारे पास कहां पर क्राइमरी एकसेप्टर के पास में यहां से हमारे पास में और यहां पर बात करें तो यहां पर हमारे पास में ATP का जो निर्मान होगा वो यहां पर होगा देन यहां से हमारे पास जो एलेक्ट्रोन वो PC के पास जाएगा और PC से वापस कहा जाएगा P700 के पास मतलब अगर बात करें यह साइक्लिक रियक्ष्ण है और साइक्लिक रियक्ष्ण में हमारे पाई इल्उक्त्रों जाता तो है लेकिन वापस भी क्म्प्लीट आ जाता है इसलिए इससे क्या बोलते हैं साइक्लिक रियक्ष्ण बोलते हैं intertwine descont्रों बात करेंगे तो फिर हमें एक आंसर क्या होगा N ADP होगा क्या होगा एडिय लोग बात करेंगे हमेटरों ट्रान्सपर साइभली रिच्षन में क्या बनता है तो यहाँ पर हमारे पार ओक्सिजिन बनते हैं और यहां पर क्या बनेंगे हमारे पास NADH नेश्च अमलोग बात करेंगे energy की तो देखिए आप कहां कहां पर हमारे पास जो net gate energy है वो ATP की रूप में हमारे पास कहां बन रही है non cycling में जो आपन बात करते हैं 4 completa टिवीए की रूह में कितने रूप में पंपन रहे हैं आटइबी मतलब 1 thrilled नए टीन हमारी पास में क्या हुगया एन एडिपिएच जो तीन हमारे पास Md एनए तीटी है क्या चार एक तोटल हो जाएंगे हमारे पास 4 सायकिलिघ रेक्शनक में थिसन तो इसका मतलब क्या हो गया कि हमारे पास में जो नॉन साइक्लिंग रियक्षन है वह और एफिसेंस होता है किस से साइक्लिंग रियक्षन से तो यह हो गया हमारे पास कन्कुलूजन जिसके हम लोग बात करें अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो देन लोग बात करें नेस्ट वीडियो में आपके लिए लेकिंगाव हैक्षून्ट वीदियो में आप लोगों को रहें करना है अपड़ी आने वाला वाले उसकी जानकारी भी मिलेगी और रेगुलर आपको क्या करेगा यहां पर बहुत सारी चीज़ों की जो भी हमारे पार रेगुलर रिलीज वो रहे हैं उनकी जानकारी मिलती रहेगी तो आप टेलिग्राम जो चैनल है उसको जॉइन कर लीजिए थेंक्यू वेरी मच